हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप लोग? तो बेटा ह्यूमन वैल्यूज और Environment study जो BA BSc BCom 3rd semester के बच्चे हैं उनको पढ़ना कंपलसरी है ये। और बच्चे आप सबका एग्जाम भी होने वाला है ना, तो ये जो है कि वीडियो लास्ट है हमारा आज। और human values का पोर्शन हम पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं, अब Environment का हम देख रहे हैं ना, तो Environment का भी ये लास्ट है, ध्यान से देख लीजिएगा। अब इतना सफिशियंट है, इतना पढ़ लिए ना तो आपका पूरा जितना भी क्वेश्चन आएगा आप अच्छे से नंबर गेन कर लेंगे, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा अब इधर उधर से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इतना बहुत हो गया। चलिए चलते हैं बच्चा, ये देखिएगा कि इसका कितना सही होता है ना। तो पहला क्वेश्चन है कि सतत विकास की आधुनिक अवधारणा किस पर अधिक ध्यान केंद्रित करती है। तो सतत विकास का अर्थ क्या है पहले ये समझिए, मैंने आपको क्लास में अच्छे से पढ़ाया है। यानी कि किसी भी संसाधन का हम ऐसे प्रयोग करें कि हमारा भी विकास हो सके और आने वाले जो पीढ़ियां हैं उनका भी विकास हो सके। जैसे जंगल हो गया तो जंगल को अगर आप काट के अपना विकास कर रहे हैं, लकड़ी यूज कर रहे हैं, तो ऐसा काम करिए कि उसको फिर से लगा दीजिए ताकि आगे आने वाले लोग भी जो है उसका इस्तेमाल कर सके। तो इस तरह से जो अपना विकास करते हैं इसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट या सतत विकास बोलते हैं। तो अब इसमें देखिए विकल्प चार दिए हुए हैं। इसमें दिया हुआ है कि इकोनॉमिक जो है development, environment protection, social development. तो पहले का हो जाएगा बच्चे उपर्युक्त सभी, यानी कि आपका हो जाएगा डी सही, ठीक है, यानी कि सभी। दूसरा क्वेश्चन है कि in which year did the term sustainable development come into exist, यानी कि सतत विकास शब्द यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट वर्ड जो है एक कब आया था, यानी कि एक कब जो है सुनने में आया। तो इसका हो जाएगा डी, उन्नीस सौ सत्तासी में। उन्नीस सौ सत्तासी में क्या हुआ ना, सबको पता चलने लगा कि हमारे देश में जो है जो नदी, झील, तालाब, वायुमंडल सब जो है काफ़ी ज़्यादा गंदे और दूषित हो रहे हैं। तो सभी देशों ने मिल करके ना मीटिंग बनाई और उन्नीस सौ सत्तासी में सब लोग साथ में बैठे और उन्होंने एक व्यक्ति ने कहा कि देखो भाई हम आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट करेंगे। तो सब लोगों ने कहा कि कैसा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, तो इन्होंने कहा कि देखो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का अर्थ होता है कि जो हम नदी, तालाब, झील जो भी प्राकृतिक संसाधन हैं उनका हम ऐसे प्रयोग करेंगे कि जैसे आगे आने वाली पीढ़ियां भी उपयोग करें, ठीक है, अपना विकास करें। तो इस तरह के विकास को सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहा जाएगा। तो ये बात उन्नीस सौ सत्तासी में सभी देशों ने मिलकर कही। चलिए चलते हैं आप तीसरे क्वेश्चन पे। पूछा हुआ है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र जो महासभा है, संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा सतत विकास आयोग कब गठित शुरू किया गया था, ठीक है। तो देखिए उन्नीस सौ सत्तासी में सभी देश जो है आकर के बोले कि सतत विकास शब्द का निर्माण किए और बोले कि हम लोग सतत विकास करेंगे। अब वो समय तो सिर्फ बात हुई थी, अब ना इसको लागू करने के लिए ना उन्नीस सौ फिर में एक बैठक हुई उन्नीस सौ में फिर एक बैठक हुई जिसको अर्थ समिट बोलते हैं, पृथ्वी सम्मेलन हुआ था रियो डी जेनेरियो ब्राजील में, ठीक है। तो अर्थ समिट हुई थी, तो उन्नीस सौ बानवे में जो है इन्होंने आयोग बनाया था। कौन सा आयोग? तो इन्होंने बनाया था सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र की आयोग उन्नीस सौ बानवे में। चौथे क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि how many goals are for sustainable development. तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में जब उन्होंने आयोग बनाया तो कहा कि अच्छा हम आयोग तो बना लिए, तो हम काम क्या करेंगे? तो बोले कि देखिए हमारे जो विश्व में है ना बहुत सारी जो है समस्याएं हैं, तो उसमें से सत्रह समस्याएं हैं, इन्हीं के ऊपर काम करेंगे, इन्हीं को हम बोलेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, ठीक है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल बेटा कुल कितने हैं? सत्रह हैं। तो कौन कौन से हैं? तो जो बच्चे क्लास किए हैं हम उनको अच्छे से बताए हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जैसे पहला है गरीबी कम करना, पहला है। दूसरा है भुखमरी कम करना, ठीक है। उसके बाद है आप देखेंगे कि स्वास्थ्य ठीक रखना, ठीक है। फिर जो है शिक्षा को बढ़ावा देना, ठीक है। जब शिक्षा बढ़ जाएगी तो फिर जेंडर इक्वलिटी यानी लड़के लड़कियों को समान अधिकार। छठा सस्टेनेबल गोल है स्वच्छ पानी पेयजल, ठीक है। इसी तरह से सभी जो है सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं जो विश्व में समस्याएं हैं उनको दूर करने के लिए, ठीक है। तो ये कब तक हमें पूरा लागू कर जो है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कब के लिए है? तो दो हज़ार तीस तक हमें जो है दो हज़ार तीस तक ये सत्रह गोल पा लेना है, ठीक है। तो सभी देश काम कर रहे हैं, तो कितने हो गए? सत्रह। अब देखिए पांचवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। इसमें पूछा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा धन प्रवाह संसाधनों के वास्तविक प्रवाह से मेल खाता है? तो वास्तविक प्रवाह से जो है आय है वो मेल खाता है, तो आय सही हो जाएगा, इनकम। छठे क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि अर्थशास्त्र में निवेश है, सॉरी अर्थशास्त्र नहीं रहेगा, यहाँ रहेगा एक अर्थव्यवस्था में, अर्थव्यवस्था रहेगा। एक इंग्लिश देख लीजिएगा थोड़ा सा। इकोनॉमिक्स में इन्वेस्टमेंट कब होता है? तो देखो बच्चे ऐसे होता है कि जैसे आप लैपटॉप लेकर आए और इसमें दिन भर टीवी देख रहे हैं तो ये आपका इन्वेस्टमेंट नहीं हुआ। लेकिन जब आप लैपटॉप लेकर आए और इससे फार्म भरने लगे, कुछ वीडियो बनाने लगे, यानी पैसा जब कमाने लगते हैं, तो पैसा खर्च करके जब हम पैसा लग, कमाते हैं तो इसको बोलते हैं हम लोग इन्वेस्टमेंट इन इकोनॉमी, यानी कि हम लोग चीज़ें खरीद करके हम लोग इकोनॉमिक में सहयोग दे रहे हैं। तो अब छठे का कौन सा हो जाएगा? तो बेटा ये हो जाएगा सी, यानी कि जब कंपनियां पूंजीगत सामान खरीदती हैं, पूंजीगत सामान क्या होते हैं? जो खरीदने के बाद उससे पैसा कमाया जाए। सातवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि चक्रीय प्रवाह, चक्रीय प्रवाह आरेख मॉडल क्या है? चक्रीय प्रवाह आरेख मॉडल क्या है? तो देखो बच्चे, पहले हम क्या करते हैं कि चक्री हमारी इकोनॉमिक में ना सारी चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। अर्थव्यवस्था में विभिन्न क्षेत्र एक दूसरे से पर निर्भर हैं। जैसे आप क्या करेंगे, खनिज निकालते हैं, खनिज से हम क्या करते हैं, जो है खनिज हमारा कच्चा माल हो गया, इससे हम ना लोहा निकाल लिए, लोहे का हमने सीट बना लिया। अब लोहे की सीट से जो है बच्चे उसका कहीं ना कहीं हम लोग दरवाज़ा वगैरह कुछ भी बना देंगे। धीरे धीरे ये जो है कि अलग मतलब घूम फिर करके फिर से धीरे धीरे चीज़ें एक में मिल जाती हैं। तो इस तरह की चीज़ों को चक्रीय प्रवाह बोलते हैं, ठीक है। तो सातवें का हो जाएगा जो है ए, अर्थव्यवस्था में सभी क्षेत्र एक दूसरे पर निर्भर हैं, इसको बोलते हैं चक्रीय प्रवाह। जैसे बैंक बैंक हो गया, हॉस्पिटल हो गया, ये सब कहीं ना कहीं एक दूसरे से सभी जुड़े हुए हैं, ठीक है। रोड हो गया, सड़क हो गया, ये सब। चलिए आठवें क्वेश्चन पर चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि 2025 तक वैश्विक स्तर पर वार्षिक राजस्व में कितना योगदान देने का अनुमान है। तो सर्कुलर इकोनॉमी, इंग्लिश देख लीजिएगा, सर्कुलर इकोनॉमी का कितना योगदान है देना है देश में। अब देखिए सर्कुलर इकोनॉमी क्या होती है, तो हम एक ही चीज़ को प्रयोग करके कई बार जो है कि उसको प्रयोग करते रहते हैं ना, तो उसको सर्कुलर इकोनॉमी बोलते हैं। जैसे बेटा एक ही चीज़ का हम उपयोग कर करके बार बार पैसा कमाएं। जैसे क्या होता है, आपका मोबाइल खरीदा, मोबाइल बिगड़ गया, आपने मोबाइल फेंक दिया, ठीक है, तो एक तो ये हो गया। दूसरा चीज़ क्या हुआ, मान लीजिए कि आपने एक मोबाइल खरीदा, ठीक है, अब मोबाइल का पार्ट, अगर मोबाइल ख़राब हो गया तो मोबाइल का पार्ट निकाल करके ना जो है कि हम लोग कुछ और बना दिए, उसको कहीं और लगा दिए, ठीक है। अब वो बिगड़ गया तो उससे हम लोग जो है कि जैसे उससे हम कुछ और बना लिए, यानी कि हम फेंकेंगे नहीं। जब हम किसी भी चीज़ को बार बार अलग अलग तरह की चीज़ों में प्रयोग करते रहते हैं और उससे जो पैसा का जो फ़ायदा होता है उसे हम सर्कुलर इकोनॉमी बोलते हैं। जैसे आपकी मम्मी क्या करती होंगी ना, जैसे बड़े भैया का कपड़ा हो गया तो छोटे भाई पहन लेते हैं। अब छोटे भाई का कपड़ा छोटा हो गया तो जो है कि वही कपड़ा मम्मी फाड़ के उसको जो है कि पायदान बना देंगी। अब पायदान भी ख़राब हो गया तो उसे पोछा बना देंगी। यानी कि उस एक ही चीज़ का जब हम कई बार उपयोग करके उसका लाभ लेते हैं तो इस तरह की अर्थव्यवस्था, इस तरह की इकोनॉमी को सर्कुलर इकोनॉमी बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जैसे आप मोबाइल अब फेंका नहीं जाता है, देखेंगे तो कोई कोई ना कोई खरीद लेता है। अब उस मोबाइल से अलग अलग पार्ट निकाल के कहीं और लगाए जाएंगे, फिर वो पार्ट ख़राब होगा तो फिर कहीं और लगाए जाएंगे। तो इस तरह की अर्थव्यवस्था को सर्कुलर इकोनॉमी बोलते हैं। तो इस तरह की कंपनियां अब विश्व में बहुत ज़्यादा विकास कर रही हैं। तो हमारे देश में जो है वैश्विक स्तर पर इसको कितना 2025 तक इससे लाभ कमाया जाएगा, तो वन ट्रिलियन का, वन ट्रिलियन बहुत पैसा होता है, ठीक है। हमारे इंडिया की जो जीडीपी है वो लगभग तीन, साढ़े तीन ट्रिलियन है ना।
नौवें क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि ब्रिटेन का कितना हिस्सा जो है सर्कुलर इकोनॉमी से आता है, तो 19%। कितना? 19%। अब देखिए दसवां है, एक सर्कुलर इकोनॉमी क्या है? तो सर्कुलर इकोनॉमी रिसाइकलिंग, रिसाइकलिंग का पर्याय है। रिसाइकलिंग का क्या अर्थ होता है बच्चे? रिसाइकलिंग का अर्थ होता है एक ही चीज़ को घुमा फिरा के कई बार प्रयोग करना ना, तो सर्कुलर इकोनॉमी में भी ऐसा ही होता है। चलिए अब ग्यारहवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है, पूछ ये सब देखिए पर्यावरण में आपके चैप्टर हैं, ठीक है, आ, आपके सिलेबस में है। अब इसमें देखिए ग्यारहवां पूछा है कि wild life protection act, wild life क्या होता है? जंगल में जो भी जीव हैं, शेर, बाघ, बिलार, सियार, जो भी भालू, हाथी हैं, इनको बचाने के लिए एक नियम लाया गया, ठीक है, एक कब लाया गया? तो बच्चे ये उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर में लाया गया था। तो ये क्वेश्चन याद रखिएगा कि वाइल्ड लाइफ जो है प्रोटेक्शन एक्ट कब लाया गया था, तो उन्नीस सौ बहत्तर में लाया गया था। चलिए बारहवें क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम कब लागू किया गया? ठीक है, जल में यदि प्रदूषण हो जाता है तो उसको जो है कि हम लोग कैसे ठीक करें, और अगर यदि कोई जल प्रदूषण करता है तो उसको कैसे सज़ा दी जाए, तो उसके लिए एक नियम बनाया गया, ठीक है। तो वो कब बनाया गया? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में। याद कैसे रखेंगे? तो देखिए वाटर, वाटर बोलिए वाटर और चौहत्तर एक ही जैसा लग रहा है, तो ऐसे याद कर लीजिए ताकि आपको कई सारे नियम याद करने हैं तो भूलेंगे नहीं ना। तो वाटर चौहत्तर ऐसे करके थोड़ा सा ट्रिक बैठा लेंगे तो याद हो जाएगा ना। तो जल प्रदूषण नि-, निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर में लाया गया, ठीक है। चलिए चलते हैं बच्चे थर्टीन यानी तेरहवें क्वेश्चन पे पूछा हुआ है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है कब लागू हुआ। अब देखिए ना, कुछ चीज़ें ऐसी हैं आपको ध्यान में रखनी। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या है? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में ना सभी विश्व के सभी देश फिर से आए और बोले कि देखो भैया अब जो है ना ओजोन लेयर हमारी है वो ख़राब हो रही है, उस पतली हो रही है, क्षरण हो रहा है उसका, तो हम लोग क्या करें? तो उसको ओजोन परत को बचाने के लिए कनाडा के मॉन्ट्रियल में एक बैठक हुई, उसको जो है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बोला गया। और वहाँ एक किससे जुड़ा हुआ है? तो ओजोन क्षरण को जो है ख़त्म, यानी कि ओजोन को बचाने के लिए। कब ये लाया गया था? तो बच्चे ये लाया गया था आपका उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ नवासी में लाया गया था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। चलिए अब चलते हैं चौदहवें क्वेश्चन पे बच्चा पूछा हुआ है कि वायु रोकथाम प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब पारित किया गया? तो बच्चे ये देखिए, हवा में यदि प्रदूषण हो जाता है या हवा में कोई प्रदूषण फैला रहा है, पटाखा जला रहा है, गाड़ी मोटर चला रहा है, इंडस्ट्री लगा रहा है, तो उसको सज़ा देने के लिए या उसको नियंत्रित कंट्रोल, कंट्रोल करने के लिए कौन कब नियम बनाया गया? तो आपको बता दें कि ये नियम बनाया गया आपका उनतीस मार्च उन्नीस सौ इक्यासी।
अब जैसे वाटर को आपने चौहत्तर कहा था, यानी कि उन्नीस सौ चौहत्तर में लाया गया था, तो एयर को इक्यासी बोल दीजिए। एयर पॉल्यूशन कंट्रोल कब आया था? इक्यासी में आया था ना, तो अ से एयर, ई से इक्यासी, ऐसे याद रहेगा आपको ना। वाटर का वा, वाटर हो गया चौहत्तर हो गया, तो ऐसे याद रहेगा, नहीं तो भूल जाएंगे, बहुत सारा होता है। चलिए अब बच्चे पूछा है, हाँ यहाँ देखिए, क्योंकि ये देखिए लास्ट चैप्टर आपका यही था, Environmental law, लास्ट यूनिट आपका यही था ना, Environment में पढ़ना। तो देखिए यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, भारतीय वन अधिनियम 1927 कब लागू हुआ? तो ये तो बता ही दिया 1927 में लागू हुआ। तो ये लागू हुआ था आपका जो है आ, आ, हाँ ये हो गया था 1927 में, 21 सितंबर 1927 में, ठीक है। पंद्रहवें का हो जाएगा 21 सितंबर 1927 में जो है आपका ये लागू हुआ था, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ और, अभी मैंने ऊपर आपको बताया था, ठीक है, वन जीव अधिनियम, वन्य जीव अधिनियम यानी जंगल में रहने वाले जीवों के सुरक्षा के लिए बनाया गया था 1972 में, 1972 में, ठीक है। और भारतीय वन अधिनियम जंगल की सुरक्षा के लिए क्या बनाया गया था 1927 में। तो इसको आप कैसे याद रखेंगे? देखो बच्चे, 1927 में जंगल बचाने के लिए लाया गया था वन्य जीव अधिनियम, ठीक है, 1927 में। अब जंगल में रहने वाले जीवों को जो है बचाने के लिए वन्य जीव अधिनियम कब लाया गया था? तो 1972 में। तो आप 1927 को जो है 1972 कर दीजिए, यानी जंगल को बचाने के लिए 1927 में नियम लाया गया और जंगल बच में रहने वाले जीवों को बचाने के लिए आप 27 को पलट दीजिए तो 72 हो जाएगा, तो 1972 में लाया गया। ऐसे याद रखिए बेटा, क्योंकि कई सारे नियम कानून हैं, बहुत सारे हर गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा ट्रिक्स रखेंगे याद तो याद रहेगा ना। चलिए तो सोलहवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, फटाक से देखेंगे। क्वेश्चन पूछा हुआ है कि राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम कब लागू हुआ। अब देखो बच्चे, एक क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है हर पीसीएस एग्जाम में। ये कौन सा है? राष्ट्रीय हरित अधिकरण, यानी कि national green tribunal, national green tribunal, ठीक है। तो ये जो है ना हमारे यहाँ आया था जो है कि 18 अक्टूबर 2010 में, 18 अक्टूबर 2010 में। अब ये होता क्या है, तो देखो बच्चे, जब आप किसी को मारपीट करते हैं ना, किसी का कोई चुरा लेता है कोई चीज़, तो इनको ना कोर्ट में ले जा कर के सज़ा दी जाती है ना। तो एक कोर्ट होता है तो समाज में जो समस्याएं होती है उसके समाधान के लिए। लेकिन एनजीटी क्या है, एनजीटी भी एक कोर्ट है। एनजीटी क्या है, एक कोर्ट है। यदि आप पेड़ काटेंगे, नदी में कुछ दिक्कत फैलाएंगे, या फिर जो भी पर्यावरण से संबंधित अगर आप प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे तो आपको सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में नहीं ले जाया जाएगा, आपको एनजीटी में ले जाया जाएगा, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। ये आपको सज़ा देगी या जुर्माना लगाएगी, ठीक है। कोई भी उद्योग लगाना होता है तो पहले एनजीटी के पास जाते हैं परमिशन लेने के, भैया हम लगा लें कि नहीं, ठीक है। तो ये कब लाया गया था? अक्टूबर अट्ठारह दो हज़ार में। देखो बेटा मैं एक्सप्लेन इसलिए कर दे रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा समझ में आए कि आखिर में आप पढ़ क्या रहे हैं, सिर्फ रट्टा मार के जाएंगे भूल जाएंगे ना, ऐसे ही आपको याद रहेगा। और बाकी कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो वहाँ काफ़ी ये हेल्पफुल रहेगा ना। तो हाँ, एनजीटी क्या है, तो 2010 में ये लाया गया था और पर्यावरण की सुरक्षा के लिए कोर्ट है। अगर पर्यावरण को समस्या होती है तो वहाँ पे जो है ले जाते हैं। एनजीटी किसके बाद आया था, तो बेटा सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया में आया था, फिर न्यूजीलैंड में आया था, फिर इंडिया में आया था, ठीक है। तो तीसरे नंबर पे हमारा देश है। चलिए, तो इससे कोई क्वेश्चन बने तो आप ध्यान रखिएगा। सत्रहवें क्वेश्चन, वीडियो थोड़ा लंबा होगा बेटा, परेशान नहीं होना। सत्रहवें क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछा हुआ है कि राष्ट्रीय हरित अधिकरण में कौन सी धारा वेतन भत्ते एवं सेवा से नियम है। अब जैसे ना कई आपकी किताब में कई चैप्टर होते हैं ना, तो एनजीटी में भी कई सारी धाराएं हैं। अब इसमें जो नौवीं धारा है ये कहती है कि किसी का वेतन कितना होगा, भत्ता कितना होगा, सेवा किस तरह से दी जाएगी। जो एनजीटी से लोग जुड़े हुए हैं, एनजीटी में जज वगैरह, रिटायर्ड जज वगैरह और अध्यक्ष, अध्यक्ष होते हैं, तो उनके बारे में ये प्रावधान है। तो ये हो जाएगा बेटा नौवां सेक्शन। अठारहवें क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि एनजीटी एक फरवरी को गोमुख से हरिद्वार तक गंगा नदी किनारे किस सामग्री के प्रयोग का पूर्णतः प्रतिबंध लगाया। देखिए अभी मैंने कहा ना कि ये जो गंगा नदी है, गोमुख मतलब जहाँ से गंगा निकलती हैं और हरिद्वार जहाँ पे जो है कि आकर के देखो पहाड़ पहाड़ों में से निकलती हैं और हरिद्वार में जो है आकर के मैदान में उतर जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक जो है ग्रीन जो है एनजीटी ने कहा कि भाई आप जो है प्लास्टिक और व्हीकल पॉल्यूशन नहीं करेंगे, ठीक है। पीयूसी मतलब होता है पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल, ये दोनों चीज़ें आप नहीं करेंगे। तो अठारहवें का हो जाएगा डी, बी और सी दोनों सही है, ठीक है। तो देखिए चलिए अब ये एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि what is a full form NGT, NGT का फुल फॉर्म क्या है, तो अभी मैंने बताया नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, यानी कि आपका हो जाएगा बी सही, ठीक है। नेशनल सॉरी सॉरी ए सही हो जाएगा, ए में लिखा हुआ है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ए सही हो जाएगा। चलिए बीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा क्या पूछा हुआ है, पूछा हुआ है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने पूरी राजधानी दिल्ली में माइक्रोन से कम नॉन बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक बैग के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो देखो बच्चे, माइक्रोन एक इकाई है, जैसे आप देखेंगे एक मीटर का प्लास्टिक हो गया, एक इंच का प्लास्टिक हो गया, एक सेंटीमीटर का प्लास्टिक हो गया, इसी तरह से सबसे छोटा पार्टिकल जो होता है ना उसको माइक्रोन में हम मान लेते हैं कि माइक्रो, माइक्रोमीटर जिसे बोलते हैं। तो 50 माइक्रोमीटर तक के प्लास्टिक को जो है, और प्लास्टिक जो होता है इसको बैन कर दिया है, यानी कि इतने छोटे प्लास्टिक तक को जो है वहाँ पे पॉल्यूशन में कंपनी जो है, कंपनियाँ जो हैं इतने छोटे प्लास्टिक तक Environment में नहीं फैला सकती, ठीक है। तो ये 50 रहेगा आपका। चलिए इक्कीसवां है बच्चा, पूछा हुआ है कि एनजीटी Has ban open defecation and throwing waste in the flood plains in which river. कह रहा है कि एनजीटी ने किस नदी के बाढ़ क्षेत्र में खुले शौच और कचरों फेंकने के लिए प्रतिबंध लगाया है? तो यमुना नदी के आसपास शौच करने जाने के लिए या फिर कचरा फेंकने के लिए प्रतिबंध लगाया है। कहाँ? यमुना, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए बाईसवें क्वेश्चन पर चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि 25 मार्च 2017 को पर्यावरण पर विश्व सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था बच्चे एनजीटी, ठीक है। किसने का आयोजन किसने किया था? तो एनजीटी ने किया था, ठीक। तो बाईसवें को हो जाएगा ए सही। तेईसवें क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि NGT has indicated what measure of the taken air pollution reached serious level, यानी कि एनजीटी ने बताया है कि वायु प्रदूषण गंभीर स्तर पर पहुंचने पर क्या उपाय करना चाहिए। तो चॉपर से पानी का छिड़काव करना चाहिए। चॉपर क्या होता है बच्चे? एक हेलीकॉप्टर होता है, ठीक है, वो पानी छिड़कता छिड़कता है ऊपर से, तो जो भी हवा में पॉल्यूशन घूम घुले होते हैं ना, ज़मीन पे चले आते हैं ना। दिल्ली में देखिए अभी बारिश कराई गई थी, कृत्रिम वर्षा कराई गई थी ना जहाज से। अब हाँ, निर्माण गतिविधि को रोका जाता है, प्रदूषण ये बिजली से जने बंद किए जाते हैं। तो उपर्युक्त सभी, यानी कि अगर हवा में प्रदूषण होता है तो एनजीटी ये सभी काम करने को कहती है। चौबीसवें क्वेश्चन पर चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि वर्तमान में एनजीटी ने निम्न में से किस से आवास और संरक्षण को कारण बताते हुए तवांग जल विद्युत परियोजना की मंजूरी रोक दी है। देखो बेटा ना, एक ना भारत है आपका, ये ना भारत है यहाँ पे, तो यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश था, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में ना एक तवांग नदी है, यहाँ पे बांध बनाया जा रहा था, नॉर्थ ईस्ट का एरिया है, बांध बनाया जा रहा था। तो वहाँ पे ना एक काली गर्दन वाला सारस था, उसके ऊपर दिक्कत आ रही थी, ठीक है, उसका घर वर खराब हो रहा था, उस पर समस्या आ रही थी। तो अब इस पक्षी के ऊपर खतरा आ रहा था, इस वजह से उस बांध को, उस परियोजना को रोक दिया गया है, ठीक है। तो तवांग परियोजना वो थी, काले गर्दन वाले सारस की वजह से रोक दी गई है ना। चलिए तो अब है एयर क्वालिटी इंडेक्स। देखिए पच्चीसवां क्वेश्चन पूछा है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या होता है। तो बच्चे ना, जैसे आप परीक्षा देते हैं तो परीक्षा में आपके हर विषय के नंबर आते हैं ना कि केमिस्ट्री में कितना पाया, हिंदी में, इंग्लिश में कितना पाए हो। तो आप देखते हैं कि जिस सब्जेक्ट में कम पेपर होता है आपको कम नंबर होता है, आपको मेहनत करके और बढ़ाना होता है ना। तो उसी तरह से आपकी हवा होती है ना, हवा में कई तरह की गैसें मिली होती हैं, ठीक है। आपकी जो एयर है बच्चा, उसमें कई तरह की गैसें मिली होती हैं और उन गैसों में कुछ बहुत सारे हानिकारक तत्व मिल जाते हैं। तो जब ये हानिकारक तत्व ज़्यादा हो जाते हैं, एक सीमा से ज़्यादा हो जाते हैं, तो फेफड़े संबंधित या बहुत तरह की बीमारियां होने लगती हैं ना। तो आप देख सुने होंगे न्यूज़ में इन जो है एयर क्वालिटी इंडेक्स। तो जब इन सभी तत्वों का स्टडी करके एक ना डेटा निकाला जाता है कि कितना सल्फर है, कितना कार्बन मोनोऑक्साइड है, तो ये जो डेटा होता है इसी को हम एयर क्वालिटी इंडेक्स बोलते हैं, यानी कि हवा की गुणवत्ता का सूचकांक ना। तो ये एयर क्वालिटी इंडेक्स है।
तो बच्चे ये हवा के, हाँ तो ये अब ये पूछा क्वेश्चन क्या है कि वायु गुणवत्ता सूचकांक क्या है, तो यह जो है बी मुख्य रूप से हवा में कितना सल्फर हो गया है उसकी जांच करता है। हालांकि आठ गैसों की जांच करता है ये, आठ चीज़ों की, तो आप बी इसमें सही लगाएंगे। छब्बीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, क्या पूछा हुआ है, पूछा हुआ है छब्बीसवां क्वेश्चन आप देखिए क्या पूछा हुआ है कि ताजमहल जो है, ताजमहल का रंग पीला पड़ रहा है, ठीक है, किसकी वजह से, तो सल्फर की वजह से, बी सही हो जाएगा, सल्फर की वजह से। चलिए सत्ताईसवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि वायु गुणवत्ता मापते समय निम्नलिखित में से किन प्रदूषक पर विचार किया जाता है। यानी बच्चे अगर किसी हवा में गंदगी है या हवा अच्छी है, ये सब मापने के लिए कितनी चीज़ों का प्रयोग करते हैं, तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड का यूज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का यूज नहीं करते हैं, ध्यान देना बेटा, कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग यूज नहीं करते हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स निकालते समय। किसको यूज करते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सीओ को, कार्बन मोनोऑक्साइड ओ थ्री को यूज करते हैं, ओजोन को हम लोग देखते हैं। यहाँ पे ऑक्सीजन मिसप्रिंट हो गया है बेटा, तो इसको ध्यान दीजिएगा, ओ थ्री रहेगा ये ना। फिर उसके बाद बच्चे हम क्या करते हैं, पार्टिकुलेट मैटर टू और एमोनिया हो गया, पार्टिकुलेट मैटर टेन हो गया, पार्टिकुलेट हो गया और नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर ऑक्साइड, उपर्युक्त सभी। तो सत्ताईस का हो जाएगा बच्चे आपका सभी, यानी कि ये सभी, बस ओ को ओ थ्री कर लीजिएगा, तो ये सभी जो है यूज किए जाते हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स मापने के लिए। अट्ठाईसवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि वायु गुणवत्ता सूचकांक की कौन सी श्रेणी मानव स्वास्थ्य पे सबसे गंभीर प्रभाव डालती है। अब बच्चे आप ध्यान दीजिए कि जो देखो आप देखेंगे ना तो हवा का जो एयर एयर क्वालिटी इंडेक्स आता है तो आपने लेयर में बांट देता है, यानी कि अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स का मान आ रहा है पचास से सौ के बीच में, पचास के सौ के बीच में आ रहा है बच्चा, ठीक है, पचास के सौ के बीच तो कह रहा है चलो ठीक है, अगर पचास से नीचे है तो गाँव में पचास के नीचे रहता है एयर क्वालिटी इंडेक्स, तो वहाँ सांस लेना या बीमारियाँ नहीं होती हैं, बड़ा अच्छा रहता है। बनारस का एयर क्वालिटी इंडेक्स ना एक सौ अस्सी से दो सौ के बीच में है, ये काफ़ी खतरा वाला है, मतलब बीमारियों को जनरेट करता है। दिल्ली का देखेंगे तो तीन सौ या तीन सौ के ऊपर रहता है, तो वहाँ एकदम नरक है, हवा बहुत गंदी है। तो बच्चे सबसे ज़्यादा खतरा होता है चार सौ एक से पाँच सौ, यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स जितना ज़्यादा होता है उतना ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ता है। उनतीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि निम्नलिखित में से किस उपकरण में उपयोग वाष्प गैसीय प्रदूषकों को हटाने के लिए किया जाता है, यानी कि हवा में यदि प्रदूषण हो गया है बच्चे तो किसका प्रयोग करके <coughs> सॉरी आप हटा सकते हैं, तो उपर्युक्त सभी, ठीक है, अवशोषण टावर हो गया, उत्प्रेरक परिवर्तन, थर्मल ऑक्सीडाइजर, कुल। तीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि निम्नलिखित में से किस वेद में वनस्पति एवं पर्यावरण के बीच संतुलन का उल्लेख है, तो ये ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद सभी वेदों में जो है ये बात कही गई है। इकतीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है ठीक है बच्चे, तो ये जो है आप देखेंगे कि सभी वेदों में जो है कहा गया है पर्यावरण संतुलन बनाने के लिए। ठीक है, चलिए इकतीसवें क्वेश्चन पर चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि गीता में श्री कृष्ण के अनुसार वृक्ष है, गीता में श्री कृष्ण के अनुसार वृक्ष क्या है? तो ये लाइफ फॉर चैरिटी यानी दान के लिए है। आप देखते हैं कि वृक्ष अपने फल दान कर देते हैं, वो खुद नहीं खाते। बत्तीसवें क्वेश्चन पर चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि कालिदास ने अपने किस रचना में वृक्षों को पुत्र के समान छाया और मीठे फल देने वाले कहा था? तो रघुवंश जो है उनका एक रचना है कालिदास की, उसमें इन्होंने ये बात कही थी। चलिए, यानी कि बेटा ये भी एक चैप्टर है, यानी कि जो हमारी रीतियां हैं, जो हमारे परंपराएं हैं, वो पर्यावरण पे क्या प्रभाव डालती हैं, तो ये आपका चैप्टर है, इसलिए वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है ना। तैंतीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि जमीन मेरी माँ है और मैं उसका बेटा हूँ, ये बात जो है किस में कही गई है? तो ये बात कही गई है अथर्ववेद में। ठीक है, तो तैंतीस का ये हो जाएगा डी, अथर्ववेद में बात कही गई है। चलिए अब चलते हैं बच्चे चौंतीस क्वेश्चन पे पूछा हुआ है कि भारतीय रीति रिवाजों में शवों और पूजा सामग्री को बहाने से किसमें ज़्यादा प्रदूषण होता है? तो दिया हुआ है नदियों में, कुओं में, समुद्र में, तालाब में, तो सबसे ज़्यादा नदियों में होता है। चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। बच्चा पूछा हुआ है कि थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर पे कि धार्मिक ग्रंथों में पीपल के वृक्ष को कहा गया है। धार्मिक ग्रंथों में पीपल के वृक्ष को अश्वत्थ कहा गया है ना, अश्वत्थ, अश्वत्थ, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अब थर्टी सिक्स क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि पवित्र पौधा माना जाता है, तो पवित्र पौधा कौन सा माना जाता है? इसमें से तुलसी, तुलसी, ठीक है। चलिए थर्टी सेवन क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि गीता में पीपल को क्या कहा गया है? तो अश्वत्थ और वासुदेव दोनों कहा गया है, यानी कि सी सही हो जाएगा, ए और बी दोनों। थर्टी एट क्वेश्चन में चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि आयुर्वेद में बेलपत्र को किस नाम से जानते हैं? तो आयुर्वेद में बेलपत्र को पत्र को अमृत फल के नाम से जानते हैं। चलिए चलते हैं अपने थर्टी नाइन क्वेश्चन पे। पूछा हुआ है कि धतूरे के फूल और फल का उपयोग किस उपचार के लिए किया जाता है? तो धतूरा इंटरनेट पे आप देख लीजिएगा, एक पेड़ होता है, ठीक है, वो गांव में बहुत ज़्यादा जो है कि वो देखने को मिलता है। अब बनारस में भी बहुत ज़्यादा ये फेमस है। तो ये सब थोड़ा नशा के लिए भी लोग यूज करते हैं, हालांकि ये दवा के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है। तो अस्थमा की बीमारी में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। तो धतूरा किस में है? अस्थमा की बीमारी में हेल्प करता है। फोर्टी नंबर पर चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ कि ऑक्सीकरण तालाबों में शामिल है, यानी कि बच्चे ऑक्सीडेशन पॉन्ड इंक्लूड, यानी जब तालाब होता है ना उसमें ऑक्सीडेशन होता है, यानी ऑक्सीजन गैस इंक्लूड होती है, तो उससे क्या होता है कि बायोलॉजिकल जो होता है बच्चे रिडक्शन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर होता है ना। तो चालीसवें का आप देख लीजिएगा, हो जाएगा इसका सी सही ना, कार्बनिक पदार्थ की जैविक कमी। चलिए इक्कीस फोर्टी वन क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ कि सामुदायिक संरचना को चिन्हित करने के लिए जलीय जैविक समुदायों का फील्ड नमूनाकरण शामिल है। ठीक है, देखो इस तरह के क्वेश्चन को आप ना छोड़ देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, इतना बड़ा पूछा नहीं जाएगा आपके पेपर में। ठीक है, बायो असेसमेंट इसका सही रहेगा।
बायो असेसमेंट सही रहेगा। बायो असेसमेंट का क्या अर्थ हुआ कि जैसे क्या करते हैं ना, सामुदायिक जैविक समुदाय, सामुदायिक फील्ड, यानी कि अगर पार्क वगैरह में या शहर वगैरह में या आसपास के झीलों में अगर जा करके हम कुछ ना अगर पर्यावरण से नमूना इकट्ठा करते हैं तो उसमें ध्यान किसका रखते हैं, वहाँ के जीव जंतुओं का, ठीक है। फोर्टी टू पे चलते हैं बच्चा। ये पूछा हुआ है कि जलमंडल पर विकास गतिविधि के प्रभाव का उदाहरण क्या है, ठीक है। यानी कि बच्चे अगर आप कहीं भी जलीय क्षेत्र है और वहाँ आप विकास कर रहे हैं, बिल्डिंग बना रहे हैं, सड़क बना रहे हैं, तो उससे क्या होगा, उससे जल प्रदूषण होगा। चलिए फोर्टी थ्री क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चे। पूछा क्या है, पूछा ये है कि निम्नलिखित में से कौन प्राणी मल खाता है, ठीक है, यानी कि फेसेस क्या खाता है, मल खाता है। तो एक ना कीड़ा होता है, ब्लैक कलर का होता है, जिसको डंग बीटल बोलते हैं, डंग बीटल का है ना, वो खाता है मल, ठीक है। फोर्टी फोर जो है बच्चे क्या है, पूछा हुआ है कि जल किसका उदाहरण है, तो जल अबायोटिक फैक्टर है। मैंने आपको जब पढ़ाया था, ठीक है, बायोटिक अबायोटिक Environment जब हम पढ़ रहे थे, हमने आपको बताया था कि जय जल जो है, पानी जो है अबायोटिक फैक्टर है Environment का ना। चलिए पैंतालीस क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। पूछा हुआ कि पर्यावरण संरक्षण का क्या अर्थ है, तो पर्यावरण संरक्षण का अर्थ क्या है बच्चे, तो ये आप सबको अच्छे से पता है कि पर्यावरण घटकों के बीच में संतुलन बनाए रहना, यानी बायोटिक अबायोटिक कंपोनेंट की संख्या और उनका जो है कि आवास सब कुछ ठीक ठाक रहे, इसी चीज़ को हम पर्यावरण संतुलन बोलते हैं ना, पर्यावरण संरक्षण बोलते हैं। चलिए फोर्टी सिक्स क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। पूछा हुआ कि पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना लोगों की आवश्यकता को पूरा करना कहलाता है। तो पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना अपनी विकास करना बेटा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल या सतत विकास कहलाता है ना, संपोषित संपोषित विकास। तो ए बच्चे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल छियालीसवें का हो जाएगा बी सही ना। तो ये सब हमने ऊपर अभी पढ़ा है। चलिए फोर्टी सेवन क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। क्या पूछा है, पूछा हुआ है कि बांध परियोजनाओं ने देश की विशिष्ट वनस्पतियों को नष्ट कर दिया, ये बात किसने कही थी, तो ये बात कही थी माधव गाडगिल ने। माधव गाडगिल ने क्या कहा था कि जब हम बांध बनाते हैं ना तो उससे जो है हमारी वनस्पतियां होती हैं वो नष्ट हो जाती हैं। और ये बात सही भी है, जब बांध बनाते हैं तो बहुत सारे जंगल झाड़ी जो है पेड़ पौधे डूब जाते हैं, क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा भरता है, उसमें पानी बहुत भरेगा तो आसपास के पहले तो बहुत ज़्यादा डूब जाते हैं। तो ये कौन कहा था, माधव गाडगिल ने ना। फोर्टी एट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। क्या पूछा है, पूछा ये है कि सरदार सरोवर बांध जो है किस नदी पे बनाया गया है। तो मैंने अभी आपको बताया था पिछले वीडियो में कि नर्मदा नदी पे बनाया गया है, ठीक है। ये महाराष्ट्र और गुजरात के बीच में बहती है नर्मदा, ताप्ती का नाम सुना होगा आप लोगों ने। और वहीं पे जो है कि एक अभियान चला है ठीक है, मेधा पाटेकर ने चलाया है, मेघा जो है पाटेकर ने नर्मदा बचाओ अभियान। ठीक, चलिए बच्चे उनचासवां क्वेश्चन पूछा हुआ है कि भारत में तटीय विनिमय क्षेत्र अधिसूचना कब लागू की गई थी? यानी जो समुद्र है बच्चा, उनके तटों की रक्षा के लिए एक नया जो है कि नियम बनाया गया था, तो एक कब बनाया गया था? तो ये बनाया गया था 19 फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में, 19 फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगर कुछ नहीं याद होगा तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है बच्चे, बहुत रट्टा नहीं मारना है, जो मैं बता रहा हूँ बस एक बार दो बार देख लीजिएगा, बस हो जाएगा ना। हाँ, आप पास हो जाएंगे जितना हमने पढ़ा दिया है उतने में ही, लेकिन यहाँ से भी कुछ क्वेश्चन आएंगे तो देख लीजिएगा। फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। पूछा हुआ है कि केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? तो सेंट्रल पॉल्यूशन बोर्ड, यानी कि अगर कहीं भी अगर प्रदूषण होता है जल, जल में या एयर में कोई कहीं भी, तो उसके लिए एक बोर्ड बनाया गया, एक टीम बनाई गई कि भैया देखते रहना कि ना हो प्रदूषण। तो कब ये बनाया गया था? तो बच्चे ये बनाया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर में। और उन्नीस सौ चौहत्तर में और कौन सा एक्ट पारित हुआ था? तो वाटर, वाटर चौहत्तर, वाटर बताए थे अभी ऊपर ना, तो उन्नीस सौ चौहत्तर में वाटर पॉल्यूशन कंट्रोल एक्ट जो है कि आया था, और उसी से निकाल करके केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड की स्थापना की गई। ठीक है, उसी से निकाल करके केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड की स्थापना की गई। ये क्वेश्चन पूछा जाता है बहुत तेज ना, कि केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड किससे बना था? तो वाटर एक्ट उन्नीस सौ चौहत्तर से निकला है। चलिए तो इक्यावन क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। क्या पूछा है कि वीबी पंत, यहाँ पे वीबी पंत रहेगा, हिमालय पर्यावरण विकास संस्थान कहाँ पे है? तो एक कोसी कटारमल में है। कोसी कटारमल कहाँ है? तो ये उत्तराखंड में है बच्चे, वहाँ पे जो है कि ये है। ठीक है, पर्यावरण अध्ययन के लिए वहाँ पे बनाया गया है। चलिए बावन क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। पूछा हुआ है कि ये परियोजनाएं मेरे लिए आधुनिक मंदिर और तीर्थ स्थल हैं। ठीक है, कौन सी परियोजनाएं? तो बांध बनाने वाली जो परियोजना है ये आधुनिक मंदिर और तीर्थ स्थल है, ये बात कही थी जवाहरलाल नेहरू ने। ठीक है, लेकिन मेधा गाडगिल ने क्या कही थी? उन्होंने कहा था कि इनकी वजह से जो है वनस्पतियां डूब जाती हैं। ठीक है, दोनों याद रखिएगा। चलिए तिरेपन क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। पूछा हुआ है कि योजना आयोग ने टिहरी बांध का निर्माण कब किया था? तो टिहरी बांध बेटा भागीरथी नदी पे है, उत्तराखंड साइड में है ना। तो ये टिहरी बांध बनाया गया है कहाँ? भागीरथी नदी पे। तो बच्चे इसको मंजूरी कब मिली थी? तो इसको मंजूरी आपको बता दें कि उन्नीस सौ बहत्तर में मिली थी। उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में कौन सा एक्ट आया था? तो आपको पता होगा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, यानी कि जंगल में रहने वाले जीवों को बचाने के लिए ना, तो याद रखिएगा। तो टिहरी बांध भी उसी समय बना था।
चलिए आगे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है 54 क्वेश्चन में कि ये वरना, तवा और वर्गी ये तीन नदियां हैं, ठीक है, इनके ऊपर बांध बनाने के लिए जो है कहीं ना कहीं एक परियोजना लाई गई थी। तो ये सब नर्मदा की सहायक नदियां हैं ना, नर्मदा के आसपास आप देखेंगे कि ये बांध बनाए गए थे, तो ये सरदार सरोवर परियोजना बांध परियोजना के तहत ही आती हैं ये, ठीक है। चलिए 55 क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड की स्थापना कब की गई थी, तो ये देखिए क्वेश्चन रिपीट किया हुआ है ना, तो ये 1972 में हो जाएगा, ठीक है, 1972 में, 55 है ना, अच्छा सॉरी केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड है ना 1974 में हो जाएगा बच्चा, सॉरी 1974 में हो जाएगा केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड, ठीक है, क्योंकि अभी मैंने ऊपर आपको बताया है। चलिए 56 क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, क्या पूछा हुआ है कि बीबी पंत, देखो एक क्वेश्चन ना दो तीन ठो जो है जो टाइप किया है जिसने एक क्वेश्चन वो रिपीट कर दिया है, तो कोसी कटार कटारमल हो जाएगा, ठीक है। ये परियोजनाएं मेरे लिए मंदिर हैं, तो ये जवाहरलाल नेहरू हो जाएगा, अभी मैंने ऊपर बताया है आपको। हाँ, योजना टिहरी बांध परियोजना का निर्माण कब हुआ था, तो ये 1972 में हुआ था, अभी मैंने आपको बताया है, ठीक है, तो ये 1972 में। चलिए, और वरना तवा ये क्या है, सरदार सरोवर से है, बस इतना ही रिपीट था, इसके लिए सॉरी, ठीक है। चलिए अब अभी देखते हैं बच्चे 60 क्वेश्चन पे चलते हैं। 60 क्वेश्चन में देखिए पूछा हुआ है कि environment audit does not include audit risk. देखो बच्चे Environment ऑडिट क्या होती है कि Environment में कहाँ पे कोई प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ पे जो है कि जीवों की हत्या हो रही है, कहाँ पे हाथी की संख्या कम हो रही है, यानी ये सब सारी चीज़ें जो हम ऑडिट करते हैं देखते हैं ना, तो उसमें कुछ रिस्क फैक्टर होते हैं ना, तो इसमें से कौन सा रिस्क फैक्टर नहीं है, कौन सा इसमें रिस्क फैक्टर नहीं है, तो कंपनियों की गतिविधियों की तकनीकी प्रकृति, यानी कि ये जो है बेटा technical nature of activity of company जो होता है ये रिस्क फैक्टर नहीं होता है, बाकी सारी चीज़ें होती हैं। तो हालांकि ये काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, अगर ना समझ में आए तो इसे छोड़ दीजिएगा, हालांकि ये इतना चीज़ें होती हैं। चलिए इकसठवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, क्या पूछा है, पूछा ये है कि जो है पर्यावरण ऑडिट करते समय एस आई को बचना चाहिए। अब पर्यावरण ऑडिट ऑडिट करने का मतलब क्या होता है, ये S I S A I एक संस्था है जो पर्यावरण में कोई भी समस्या होती है तो उसकी देख रेख करती है ना, तो इसकी देख रेख करती है, तो इसको किस चीज़ से बचना चाहिए, तो आपको बता दें बच्चा कि इसको जो है कि हमें नकारात्मक प्रकार प्रकार में रखने के लिए उन्हें आंतरिक पर्यावरण नियंत्रण पर खोज तथा निष्कर्षों का उपयोग करना चाहिए संस्थाओं को, ठीक है। तो ये इसका पहला ये सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है काफ़ी बड़ा है, ये नहीं पूछा जाएगा वैसे आपके पेपर में, बस याद रखिएगा ये ऐसा होता है। अब चलिए बच्चा ये देखिए पूछा जा सकता है ना, इसमें पूछा है which system is not most challenge for E M S and I S O four one four zero zero one. अभी है क्या बच्चे, देखो ई एम एस क्या है, ई एम एस एक संस्था है ये जो पर्यावरण ऑडिट करने के लिए बेटा हेल्प करती है, ठीक है।
ठीक है, तो ये पूछा हुआ है इसमें कि कौन सा इसमें से काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेज है। ठीक है, तो ई एम ए एस जो है ये चैलेंजेज इसके लिए काफ़ी ज़्यादा रहेगा, यहाँ पे ये सही हो जाएगा। अब बच्चे देखिए एक चीज़ और, ये I S O चौदह हज़ार एक क्या है, तो I S O चौदह हज़ार जो है बच्चे ये है एक ना एक टैग है, यानी जो कंपनी अच्छा काम करती है, पर्यावरण के हित में काम करती है, पर्यावरण के अनुसार काम करती है ना, तो उसको ये टैग दिया जाता है। तो जब भी आप कोई ना Environment वाली चीज़ें, जो भी ऐसी चीज़ें खाते हैं उस पर अगर ये स्टिकर लगा हो इसका नंबर, तो आप समझ जाइए कि वो काफ़ी अच्छा है। ठीक है, ये सबको नहीं मिलता है, ऐसा जब कोई अच्छा काम करता है तब ये मिलता है। ठीक है, चलिए तो अभी अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि 63 में the function of E M A S is not, यानी कि जो ई एम एस है उसका कार्य क्या नहीं है। ठीक है, उसका कार्य क्या नहीं है, तो इसका कार्य डी नहीं है, यानी का, कानूनी अनुपालन को सुदृढ़ करना, यानी स्ट्रेंथनिंग लीगल कंप्लियंस जो है ये जो है ई एम एस का ए एस का का, काम नहीं है बच्चा। ठीक है, चलिए अभी देखते हैं अगला जो है 64, इसमें पूछा हुआ है कि राष्ट्रीय बाल बोर्ड का गठन कब किया गया था। बच्चों के लिए जो है कि ये है नेशनल चिल्ड्रेन बोर्ड, तो ये नेशनल चिल्ड्रेन बोर्ड जो है कि कब लागू किया गया था, तो बच्चे ये लागू गया किया गया था आपका 1974 में। ठीक है, हाँ चलिए 65 पे चलते हैं बच्चे, फटाक से देख लेते हैं उत्तर प्रदेश में राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन क्या किया गया, कब किया गया। अब देखिए राज्य मानवाधिकार आयोग क्या होता है, तो आप देखेंगे कि जो ना मनुष्यों को अगर कोई किसी को प्रताड़ित कर रहा है, किसी को अगर परेशान कर रहा है, तो उसकी सुरक्षा के लिए गवर्नमेंट ने जो है ये सब सारी चीज़ें बनाई थी। तो ये जो है कब लागू किया गया था, तो पैंसठ का हो जाएगा आपका ए सही, यानी 7 अक्टूबर 2003 में। चलिए the year celebrated as children year is, यानी जैसे बच्चे होता है ना कि 2023 को मिलेट वर्ष घोषित किया गया था, तो उसी तरह से, से बाल वर्ष कब घोषित किया गया था, तो उन्नीस सौ उन्यासी में। ठीक है, तो उन्नीस सौ उन्यासी को बाल वर्ष घोषित किया गया था। ठीक है, चलिए 67 पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि चिपको आंदोलन के प्रेरणा थे, तो सुंदरलाल बहुगुणा थे। ठीक है, संपूर्ण जीवमंडल को चारों ओर से घेरे हुए है उसको क्या बोलते हैं, वायुमंडल बोलते हैं। ठीक है, उन 69 पे चलते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, तो आप सबको पता है 5 जून को मनाया जाता है। ठीक है, 70 नंबर पे चलते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह होता है, तो एक रेखी, ये तो ध्यान रखिएगा, ये पूछा जा सकता है कि लीनियर होता है। जैसे एक घास हो गई, घास को टिड्डा खाया, टिड्डा को मेढक खाया, मेढक को सांप खाया, तो एक रेखा में चल रहा है ना, तो ये एक रेखी होगा। ठीक, चलिए 70 क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। देखो 70 70 दो बार दिया है, हालांकि इसको 71 मानिएगा।
जलीय पारिस्थितिकी तंत्र तालाब के बायोमास का पिरामिड कैसे होता है? तो बच्चे ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ध्यान दीजिएगा। तालाब का पिरामिड क्या होता है? तो देखो बेटा ये उल्टा होता है। कैसा होता है? उल्टा। क्या मतलब हो गया इसका? जैव भार मतलब होता है बच्चे, जैसे आप गन्ना है ना, गन्ने में से रस निकाल देते हैं तो जो खोई बचती है उसको गन्ने का जैव भार बोलेंगे, ठीक है, यानी पानी निकालने के बाद जो प्रोडक्ट बनता है। अब तालाब है ना, तालाब, अब देखो बच्चे तालाब मान लीजिए, तालाब है, तालाब का पानी आप निकाल दीजिए तो थोड़ी सी उसमें मान लीजिए कि दस किलो मछलियाँ बचेंगी ना। अब उन मछलियों को देखिए कितने लोग निर्भर थे, बहुत सारे आदमी निर्भर थे, ठीक है। अब उनके उन आदमियों का पूरा परिवार निर्भर था, तो यानी कि एक ही तालाब पे निर्भर लोगों की संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ती गई। तो इस तरह से हमारा एक स्ट्रक्चर बनेगा। अब ये पिरामिड है तो पिरामिड कैसा है? उल्टा है। ये पिरामिड कैसा बन रहा है? उल्टा बन रहा है। अगर ऐसे बनता तो इसको हम सीधा बोलते हैं, ठीक है। तो देखो बेटा तालाब का पिरामिड कैसा बनता है, याद रखिएगा उल्टा बनता है। कैसा बनता है? उल्टा बनता है। यहीं पे आप ध्यान दीजिएगा, एक क्वेश्चन पूछा जाएगा हो सकता है आपसे कि घास का पिरामिड कैसा बनता है, यानी कि आप कहीं भी घास वाले क्षेत्र में जाएंगे पार्क में और वहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि देखेंगे कि घास का पिरामिड कैसे बनना चाहिए। तो हम संख्या पिरामिड की बात अगर करें बेटा तो घास देखेंगे तो एक लाख, इतने दूर में एक लाख घास होंगी ना, घास बहुत ज़्यादा होंगी। अब घास को खाने वाले फतिंगे कितने होंगे? मान लीजिए दस हज़ार हैं, ठीक है। अब उन फतिंगों को खाने वाले मेढक कितने होंगे? मान लीजिए कि पाँच हज़ार हैं, ठीक है। अब उन मेढक को खाने वाले सांप कितने होंगे? तो मान लीजिए एक हज़ार हैं। यानी कि घास के क्षेत्र में हम देख रहे हैं संख्या, घास की संख्या ज़्यादा है, लेकिन उस पर निर्भर होने वाले लोगों की संख्या धीरे धीरे कम होती जाती है। तो घास का पिरामिड कैसा बनता है बेटा? सीधा। तालाब का पिरामिड कैसा बनता है? उल्टा। पेड़ का पिरामिड कैसा बनता है? सीधा। सॉरी, पेड़ का पिरामिड कैसा बनता है? उल्टा, उल्टा, ठीक है, क्योंकि एक ही पेड़ रहता है, उस पर निर्भर लोगों की संख्या ज़्यादा होती है। बेटा एनर्जी का पिरामिड हमेशा सीधा बनता है। तो मैंने क्लास में बड़े अच्छे से पढ़ाया है, जो बच्चे क्लास किए हैं उनको पता होगा ना। चलिए सेवेंटी वन पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि जैव भू रासायनिक चक्र में यात्रा करते हैं। तो बच्चे जो मिनरल बायोलॉजिकल साइकिल होता है ना, तो ये चक्रीय होता है। चक्रीय मैंने आपको जो है साइकिल पढ़ाई है, मैं मिनरल साइकिल पढ़ाया है, जिसमें हमने देखा था कि पहले जल होता है, जल वाष्प बन के जाता है, पहले बादल, बादल फिर बरसता है, ज़मीन पे आता है, फिर ज़मीन अवशोषित होकर फिर जाता है। तो कैसी व्यवस्था हो गई? चक्रीय, ठीक है। इसी तरह से मिनरल्स भी करते हैं और भी। चलिए चलते हैं बच्चा आगे। और पूछा हुआ है कि पारिस्थितिकी तंत्र में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है? पारिस्थितिकी तंत्र में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? प्रोड्यूसर है, ये सही हो जाएगा, प्रोड्यूसर यानी कि पेड़ पौधे सबसे महत्वपूर्ण हैं। चलिए कौन सी सही खाद्य श्रृंखला है? ये क्वेश्चन देखिए, सही खाद्य श्रृंखला क्या है? तो पहले देखिए पूछा हुआ है कीट है, शेर है, शैवाल है। यानी पहले कीट होता है, फिर शेर उसे खाता है, फिर शैवाल खाती है शेर को। ऐसा होता है? नहीं, ये गलत है। यानी कि अगर शेर कीट किरौना खाने लगे तब तो बवाल हो जाए, पागल हो जाए।
देखो बेटा, कीट पहले आएगा, कीट को मेढक खाएगा, मेढक को सांप खाएगा, तो ए वाला श्रृंखला सही लग रहा है, तो आपका हो जाएगा सी सही तिहत्तर का। ठीक है, चलिए सेवेंटी फोर क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि भारत में किस श्रेणी के दुर्लभ जानवरों की संख्या सबसे ज़्यादा है। ठीक है, तो आप देखेंगे चिड़िया बड़ी रंग बिरंगी बहुत सारी दिखती हैं ना, तो चिड़िया की संख्या ज़्यादा है। चलिए चलिए बच्चे सेवेंटी फाइव पे चलते हैं। क्या पूछा है, प्रोजेक्ट टाइगर कहाँ शुरू किया गया था? तो बेटा उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था, टाइगर की सुरक्षा के लिए, टाइगरों को बचाने के लिए। पहले टाइगर को लोग मारते थे तो उसको बचाने के लिए लागू किया गया था। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चा पूछा क्या है कि राजस्थान का राज्य पक्षी क्या है? तो गोडावण है। ठीक है, गोडावन जो है राजस्थान का राज्य पक्षी है। इसको बेटा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी बोलते हैं। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ये बगुला जैसा दिखता है, बड़ा होता है, शुतुरमुर्ग से छोटा होता है ये ना, शुतुरमुर्ग से काफ़ी छोटा होता है, उसको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड या गोडावल बोलते हैं। राजस्थान का पक्षी है ये, ये खतरे में है इसलिए ये पूछा जा सकता है। चलिए अट्ठारहवें क्वेश्चन, सॉरी अठहत्तर क्वेश्चन पर चलते हैं। बच्चा पूछा हुआ है कि यदि विलुप्त हो जाता है कोई भी जीव जंतु तो उसको किस किताब में रखते हैं। जैसे बच्चे मान लीजिए कि गौरैया खत्म हो रही है, चीता हमारे यहाँ से ख़त्म हो चुके हैं, तो ये बात कहाँ लिखी जाती है? तो एक किताब होती है बेटा जिसको रेड डेटा बुक बोलते हैं। यहाँ छापा गलत है बेटा, लाल डेटा बुक या रेड, रेड मतलब लाल डेटा बुक एक होती है, आई यू सी एन निकालता है, उसमें सारी लिस्ट बनाई जाती है कि कौन सा जीव, कौन से पेड़ पौधे जो है जो है विलुप्त हो रहे हैं ना, रेड डेटा बुक। चलिए बस बेटा ख़त्म ही हो गया है। ठीक है, तो देखिए सेवेंटी नाइन क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें पूछा है लिखित में से किसे पारिस्थितिकी संतुलन का सूचक माना जाता है? तो बच्चे शेर को, शेर अगर मर जाएगा ना तो सभी हिरन की संख्या काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, हिरन की संख्या काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी तो घास सब खा जाएंगे, घास खा जाएंगे तो धीरे धीरे सब खत्म हो जाएगा। तो इसलिए बाघ रहता है तो बैलेंस कर लिया रहता है ना। तो संतुलन कौन बनाता है पहले? तो बाघ, हालांकि सभी बनाते हैं लेकिन बाघ जरूरी है ना, तो ये बाघ इसमें सही हो जाएगा, संतुलन का सूचक है। चलिए अस्सी क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चा, एक सींग वाले गैंडा के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? तो ये रट लीजिए, काजीरंगा, आसाम में एक नेशनल पार्क है बेटा, वो जो है ना कि एक सींग वाले गैंडे के लिए जो है जाना जाता है। चलिए अगला है ह्यूमन राइट डिक्लेरेशन क्या है, मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो दस दिसंबर को। कब? दस दिसंबर को, दस दिसंबर को। चलिए वोमेन एम्पावरमेंट ईयर कब है? तो उन्नीस सौ उन्यासी को, बी सही, बी सही हो जाएगा। उन्नीस सौ उन्यासी को महिला सशक्तिकरण वर्ष मनाया गया था। ठीक है, महिला सशक्तिकरण वर्ष। तिरासी पे चलते हैं बच्चा, पूछा हुआ है कि सम पारिश्रमिक अधिनियम कब, यानी किसको कितना वेतन मिलना चाहिए, किसको कितना वेतन जो है बढ़ाना चाहिए, ये सब सारी चीज़ें जो है बेटा तय की गई। तो ये किस अधिनियम के द्वारा?
तो ये की गई थी 1976 में, ठीक है, 1976 में। चलिए बच्चा 84 पे चलते हैं। पूछा यह दुनिया का चौथा प्रदूषित शहर है, तो दिल्ली। दिल्ली सबसे दुनिया का चौथा प्रदूषित शहर है और सबसे पहला प्रदूषित राजधानी है, ठीक है। राजधानी पूछे पहली तो दिल्ली, शहर पूछे तो दिल्ली, ठीक है। चलिए 85 क्वेश्चन पे चलते हैं। ओजोन परत हमारी रक्षा करती है सूर्य की पराबैंगनी किरणों से, 85 का ए सही हो जाएगा। अब चलते हैं बच्चा 86 पे। पूछा हुआ है कि वाहनों से निकलने वाले धुओं में सबसे ज़्यादा गैस कौन सी होती है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड, ये सबसे खतरनाक होती है कार्बन मोनोऑक्साइड। छियासी का हो जाएगा डी सही। 87 क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। पूछा हुआ कि हैजा और पीलिया ये सब किससे होता है, तो प्रदूषित जल पीने से, तो 87 का हो जाएगा आपका सी सही, ठीक है। चलिए चलते हैं बच्चे 88 क्वेश्चन पे। पूछा है ऑक्सीजन की कमी से बच्चों में होने वाली बीमारी कौन सी है, तो ये होता है मेथोग्लोबिनिया, ठीक है, मेथेमोग्लोबिनेमिया, ठीक है, ऐसा हो जाता है, ये सही। 89 पे चलते हैं बच्चा। पूछा हुआ है कि पॉलीथीन प्लास्टिक जलाने से एयर पॉल्यूशन होता है, तो 89 का ए सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं बेटा। पूछा है 90 कि कितने डेसिबल, डीबी मतलब डेसिबल का साउंड जो है आ, जो है अच्छा माना जाता है, तो पच जो है बेटा ये हो जाएगा आपका, आपका हो जाएगा 50 डेसिबल, यानी कि 50 डेसिबल अगर आप साउंड करते हैं तो ये हम आपके कान के लिए ठीक रहता है, दिक्कत नहीं होती, Environment में वायु ध्वनि प्रदूषण नहीं होता है, लेकिन इससे ज़्यादा होगा तो होने लगेगा, ठीक है। तो चलिए रेडियो रेडिएशन इफेक्ट, यानी बच्चे यदि आप ना कोई रेडिएशन एक्सरे वगैरह या कुछ मशीनों का रेडिएशन अगर पड़ जाता है शरीर पे, तो डीएनए, जो डीएनए होते हैं, क्रोमोसोम्स होते हैं, उनमें इफेक्ट पड़ता है, क्रोमोसोम यानी गुणसूत्रों पे इफेक्ट पड़ता है। चलिए 92 क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा। पूछा हुआ कि पारिस्थितिकी शब्द कहाँ से लिया गया है, तो ग्रीक वर्ड से लिया गया है, ग्रीक वर्ड से। और 93 बेटा एक क्वेश्चन है पूछा हुआ है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति में पर्यावरण को शिक्षा कब माना गया है, ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, हो सकता है ज़्यादातर चांस है। तो 1986 में बेटा न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी। देखो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 3 बार आ चुकी है, एक बार आई थी तो आज़ादी के बाद बनी थी 1968 में, 1968 में, फिर दोबारा आई 1986 में, 1986 में बेटा, और तीसरी बार आई है उन्नीस सौ, अरे सॉरी, दो हज़ार बीस में, ठीक है। तो 1986 में जब एजुकेशन पॉलिसी आई थी तो पर्यावरण शिक्षा को जो है, अम, कंपलसरी कर दिया गया था। तो बेटा आज इतने ही क्वेश्चन थे, आज जो है हमने इतने सारे क्वेश्चन देखे, इतना बहुत सफिशियंट है, इतना बस पढ़ के जाइए, परेशान बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है। तो यहीं पे हम वीडियो ख़त्म करते हैं, हो सकता है वीडियो लंबी हो गई हो तो परेशान नहीं होइएगा बेटा। थैंक यू पेशेंस बनाने के लिए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए और पर्यावरण का ख्याल जरूर रखिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।